Hello everyone, welcome back to MLT journey. I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम बात करेंगे nhm दिल्ली में आपकी वैकेंसी निकली हुई है। टोटल 28 प्लस डिफरेंट पोस्ट हैं, जिसमें आपकी 200 प्लस पोस्ट दी गई हैं। तो हम उनके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि कौन सी पोस्ट है, क्या सैलरी मिलेगी, कितनी पोस्ट हैं और कौन सी कैटेगरी की पोस्ट है। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी प्रोवाइड करवाया गया है, कैसे भरना है मैं भी आपको लास्ट में बताऊंगा। विद पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ऐसी ही अपडेट के लिए और पीडीएफ प्राप्त करने के लिए। तो शुरुआत करते हैं इस वीडियो की अच्छे से। यहाँ पे दिया हुआ है पेज एक से लेकर उन्नीस तक है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए nhm का लोगो दिया हुआ है और दिल्ली से ये वैकेंसी, तो Delhi state health mission state programme management unit, जो कि six floor A and B wing Vikas Bhavan second civil lines Delhi में ये बना हुआ है। ये ईमेल आईडी भी आपको प्रोवाइड करवाई गई है और फ़ोन नंबर भी आपको कम्युनिकेशन के लिए प्रोवाइड करवाया गया है। नोटिस हमारा चौबीस जुलाई दो हज़ार चौबीस के लिए निकला है और यहाँ पर फाइल नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा, जो कि ए वन तेरह चार दो हज़ार बीस E S T T part one है इसका। और यहाँ पे साफ साफ पहले ही क्लियर कर रखा है कि आप कौन सी बेसिस की ये वैकेंसी है, कॉन्ट्रैक्टल है, परमानेंट है। तो यहाँ पे दिया हुआ है ब्लैक हेडिंग से कॉन्ट्रैक्टल बेस। यहाँ पे दिया है कि advertisement for online registration for requirement of for various vacant post under Delhi state health mission on contractual base की आपकी वैकेंसी है। और यहाँ पे दिया है कि information about vacancies, qualifications and other eligibility criteria, salary and methodology and other terms and condition of the requirement is given in the succeeding section of this guideline. Third number है हमारे पास requirement will be held for following vacant post under Delhi state health mission. तो आपकी जो रिक्वायरमेंट है दिल्ली स्टेट हेल्थ मिशन के अंडर में आती है। कौन कौन सी पोस्ट है? नंबर पहली हमारी है एम एंड ई अफसर की है, इसमें आपकी सैलरी रहेगी इकहत्तर हज़ार पाँच सौ पचास रुपये। एक ही वैकेंसी है इसमें, अनरिजर्व की पोस्ट है। सेकंड है क्वालिटी एश्योरेंस कंसुलेंट क्यू ए, जिसे हम शॉर्ट में बोल सकते हैं, बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये इसमें आपकी सैलरी रहेगी। पोस्ट एक ही है जो कि अनरिजर्व में है। Quality assurance consultant public health की वैकेंसी है, जिसमें आपकी बासठ हज़ार पाँच सौ सैलरी रहेगी और एक ही पोस्ट है जिसमें अनरिजर्व की पोस्ट है। Quality assurance manager consultant monitoring की एक और पोस्ट है इसमें, इसमें सैलरी पचास हज़ार रुपये है अनरिजर्व की। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट क्वालिटी एश्योरेंस कोऑर्डिनेटर की पोस्ट है, जिसमें आपकी तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास सैलरी रहेगी और नाइन पोस्ट है इसमें, नौ, और अनरिजर्व की इसमें पोस्ट रहेंगी सब। इसके बाद सीनियर प्रोग्रामर की पोस्ट है, बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये इसमें सैलरी रहेगी। दो पोस्ट है, दोनों अनरिजर्व हैं। डाटा बेसिक एडमिनिस्ट्रेशन की बात करता हूँ नेक्स्ट पोस्ट पे, तो बासठ हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी रहेगी, इसमें आपकी एक वैकेंसी अवेलेबल है, अनरिजर्व की है। इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर की, जिसमें आपकी सैलरी रहेगी अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये, पाँच वैकेंसी हैं, पाँचों अनरिजर्व की हैं। डिस्ट्रिक्ट अकाउंट्स मैनेजर की बात करें नेक्स्ट पोस्ट, तो तैंतीस हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये सैलरी रहेगी, एक पोस्ट है इसमें अनरिजर्व की। इसके बाद अकाउंट्स असिस्टेंट की बात करूँ, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ तिरपन रुपये इसमें आपकी सैलरी रहेगी। तीन पोस्ट हैं, दो ओबीसी की, एक ईडब्ल्यूएस की। इसके बाद बजट एंड फाइनेंस अफसर कम एडमिन अफसर की पोस्ट है, जिसमें आपकी तैंतीस हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये सैलरी रहेगी। एक वैकेंसी है वो भी अनरिजर्व की। कंसुलेंट फाइनेंस अकाउंट्स मैनेजर की नेक्स्ट पोस्ट है, इसमें तैंतीस हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये सैलरी रहेगी। इसमें दो वैकेंसी है, दोनों अनरिजर्व हैं। इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास स्टेट कंसुलेंट, इसमें आपकी पोस्ट रहेगी, इसमें सैलरी इकहत्तर हज़ार पाँच सौ पचास रुपये, दो वैकेंसी हैं, दोनों अनरिजर्व हैं। इसके बाद साइकेट्रिस्ट की बात करूँ, इसमें आपकी पचासी हज़ार पचास रुपये सैलरी रहेगी। इसमें पाँच वैकेंसी हैं और पाँचों इसमें अनरिजर्व की हैं। इसके बाद क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट में आपकी तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये सैलरी है, पाँच वैकेंसी पाँचों अनरिजर्व की हैं। नेक्स्ट है हमारे पास इसमें सेक्रेटरी नर्स की, इसमें पचास हज़ार रुपये सैलरी है, पाँच वैकेंसी पाँचों अनरिजर्व की। नेक्स्ट है कम्युनिटी नर्स की वैकेंसी है, चालीस हज़ार एक सौ साठ रुपये इसमें सैलरी रहेगी, चार वैकेंसी हैं, चारों आपकी अनरिजर्व की हैं। नेक्स्ट इसके बाद सेक्रेटरी सोशल वर्कर की बात करूँ तो इकतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये इसमें सैलरी रहेगी, चार वैकेंसी हैं, चारों अनरिजर्व की हैं। नेक्स्ट है एनेस्थेसिस्ट, जिसमें आपका एम बी वगैरह मांगा गया होगा, उसमें पचासी हज़ार सैलरी है, पंद्रह वैकेंसी हैं, अनरिजर्व के साथ हैं, एस सी की दो हैं, एस टी की एक है, ओ बी सी की चार, ई डब्ल्यू एस की एक। गायनकोलॉजिस्ट में पचासी हज़ार सैलरी, आठ वैकेंसी हैं, अनरिजर्व की तीन हैं, एस सी की एक है, ओ बी सी की तीन है और ई डब्ल्यू एस की एक है। नेक्स्ट है पीडियाट्रिशियन की है, इसमें पचासी हज़ार पचास रुपये सैलरी है, चार वैकेंसी, एस सी की एक, एस टी की एक, ओ बी सी की एक, ई डब्ल्यू एस की एक। पैथोलॉजिस्ट में आपकी वैकेंसी इसमें पचासी हज़ार पचास रुपये सैलरी है, सात वैकेंसी अनरिजर्व की तीन, ओ बी सी की तीन और ई डब्ल्यू एस की एक। कंसुलेंट की बात कर, करूँ तो मैं यहाँ पर मेडिसिन एम डी में पचासी हज़ार पचास रुपये सैलरी है, बारह वैकेंसी, बारह अनरिजर्व में है। डेंटल सर्जन में इकहत्तर हज़ार पाँच सौ पचास रुपये सैलरी है, बाईस वैकेंसी, बाईस सौ आपकी अनरिजर्व में। अब देख लेते हैं OT ASSISTANT कैंडिडेट के लिए मौका दिया गया है इसमें, तो यहाँ पर उनकी इक्कीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सॉरी सैलरी रहेगी, पाँच वैकेंसी हैं, एस सी की एक है, एस टी की एक है, ओ बी सी की दो हैं और ई डब्ल्यू एस की एक वैकेंसी अवेलेबल है इसमें। नेक्स्ट है मेडिकल अफसर की, इसमें इकहत्तर हज़ार पाँच सौ पचास रुपये सैलरी रहेगी, अस्सी पोस्ट हैं, एस सी की चौदह हैं, एस टी की बारह हैं, ओ बी सी के पैंतीस, ई डब्ल्यू एस की उन्नीस। डिस्ट्रिक्ट आशा कोऑर्डिनेटर की बात करें नेक्स्ट पोस्ट, इसमें अड़तीस हज़ार छः सौ बारह रुपये आपकी सैलरी रहेगी, एक पोस्ट है वो भी अनरिजर्व में। और सबसे लास्ट हमारी पैलिएटिव केयर नर्स, इसमें चालीस हज़ार एक सौ साठ रुपये आपकी सैलरी रहेगी, आठ वैकेंसी हैं इसमें, अनरिजर्व की पाँच, एस सी की एक, ओ बी सी की दो। अब सब के बारे में, इनके बारे में हम बात करेंगे। यहाँ पे दिया हुआ है the interested candidate may register themselves by uploading their details on website of Delhi State Health Mission at the below mention link. तो यहाँ पर आपको एक लिंक प्रोवाइड की गई है जो कि मैं आपको अपने Telegram group plus WhatsApp group पे प्रोवाइड करवा दूंगा।
इन दोनों की लिंक आपको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। वहाँ पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पे दिया हुआ है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इज मैंडेटरी, तो आपको ज़रूरी ही करना है ये registration. The candidate should carry physical acknowledgement slip at the time of interview. The registration number generated should be mentioned on the application form. The last date of registration is तेरह अगस्त, तो इसकी लास्ट डेट है तेरह अगस्त। और आपका जो इसमें एक नंबर मिलेगा रजिस्ट्रेशन नंबर, वो आप एप्लीकेशन फॉर्म पर लिखेंगे। इसके बाद दे रखा है यहाँ पर कॉन्ट्रैक्चुअल बेस की आपकी ये वैकेंसी रहेगी। और यहाँ पे national health mission the contract is external बढ़ भी सकता है based upon approvals received from government of India के अकॉर्डिंग और एनुअल परफॉर्मेंस एवोल्यूशन के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे देखा entitlement provision period of three month रहता है इसमें from the date of first engagement. और इसमें no T A D A shall be paid of attending the interview, skill test जो भी होगा उसमें आपको कोई भी यातायात का खर्चा नहीं दिया जाएगा। अप्लाई कैसे करना है उसको हम देख लेते हैं। तो application applicants needs to register online for seeking eligibility for the interview, तो आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा। For the interview application needs to fill in the prescribed application format, जो कि नीचे दिया हुआ है। Use capital letters for filling the application form, तो आपको कैपिटल लेटर्स में वो भरना होगा। The registration number generated online should be mention on application form, जो आपको एक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जब करेंगे तो एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, वो आपको अपने एप्लीकेशन फॉर्म पे लिखना होगा, वो इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे दिया हुआ है, दोबारा बता दिया, ऐसे ही देख लीजिए। Attach two passport size photograph, one photograph paste and one staple with application form. एक आपको पेस्ट करवाना है और एक आपको वहीं पर स्टेपल कर देना है। नेक्स्ट है यहाँ पे name and code of for the post should be clearly state in the application form in capital letters, तो आपको कैपिटल लेटर्स में ही लिखना है। उसके बाद देख लीजिए self attested copies of following document should be attach with the application form. तो आपको एक यहाँ पर जैसे कि मान चलिए आपकी ये डेट ऑफ बर्थ है सर्टिफिकेट, उसके लिए हम टेंथ की मार्कशीट भी आपकी चल जाती है, तो हर पेज पे आपके नीचे के साइन होने चाहिए इन सब के नीचे। बाकी आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म के, ठीक है, उसमें साइड में भी कर सकते हैं यहाँ पर। तो डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए, इसके लिए आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट हो या फिर आपके पास होना चाहिए टेंथ की मार्कशीट। टेंथ की marksheet in support of date of birth same ही होता है, ठीक है। तो टेंथ की मार्कशीट ही ज़्यादातर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में चल जाती है बर्थ सर्टिफिकेट के लिए। इसके बाद marksheet certificate of essential qualification, जो भी आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगी। Marksheet certificate of desirable qualification if any, अगर कोई मांगी गई है डिजेबल, अभी मैं आपको क्वालिफिकेशन बताऊंगा, तो अगर आपके पास है तो आपको उसमें परफॉर्मेंस मिलती है। इसके बाद experience certificate, current working experience certificate also वगैरह। फिर कैटेगरी सर्टिफिकेट या फिर आप दिव्यांगजन हैं तो P W D P W D certificate if applicable मांगा है। वैलिड इनकम और assist certificate in case of E W S category से अगर आप हैं तो आपका ई डब्ल्यू एस होना चाहिए। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अनॉलेजमेंट स्लिप आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है while coming for the interview candidate will bring all self assisted copies of documents as mentioned in para six point six above along with all original documents के साथ में आपको जाना होगा। और यहाँ पे दे रखा है फिजिकल जाना होगा, ठीक है। For verification of age and fulfil the eligibility criteria per requirement rules. Request for verification of documents on later date shall not be entertained. In case the candidate is not carrying original document, he she will not be allowed to appear for the interview. तो आपका जब भी इंटरव्यू होगा आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म लेके जाना होगा, ठीक है, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स वगैरह सब लेके जाने होंगे। The application form will be rejected in case it's is found incomplete और मिसलीडिंग इन एनी रिस्पेक्ट। तो अगर आपका रिजेक्टेड कर दिया जाएगा अगर आपने उसने मिस इन्फॉर्मेशन वगैरह आपने भर रखी होगी। यहाँ पे दिया हुआ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस देख लीजिए। The cut off of age qualification experience E T C will be last date of registration जो कि तेरह अगस्त है, उसमें आपकी काउंट होगी, चाहे क्वालिफिकेशन हो, चाहे एक्सपीरियंस हो, चाहे आपकी एज हो। एज रिलैक्सेशन के बारे में बता रखा है और यहाँ पे दिया हुआ है OBC certificate issued by approve state authority of government of NCT of Delhi only will be accepted. तो आपका दिल्ली का ही इसमें कैटेगरी सर्टिफिकेट चलेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है in case of any dispute liquid, ठीक है, तो दिल्ली ओनली का बता रखा है यहाँ पर। और the schedule and list of interview skill test will be uploaded D S H M website जो यहाँ पर प्रोवाइड करवाई गई है, ठीक है, उस पर आप विजिट करते रहे। बाकी हम अपने चैनल पे भी आपको बता देंगे रेगुलरली। तो शुरुआत करते हैं आपकी यहाँ पर कौन कौन सी क्वालिफिकेशन मांगी गई है, ठीक है। तो लास्ट से हम शुरुआत कर देते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है कि जो हमारी लास्ट पोस्ट थी पैलेटिव केयर नर्स की इसमें थी, इसमें आपकी सैलरी थी चालीस हज़ार एक सौ साठ रुपये। इसमें पोस्ट कोड देख लीजिए डी एस एच एम अट्ठाईस दो हज़ार चौबीस एन एम एच पी। तो ये इंपॉर्टेंट आपको लिखना है अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हो तो। प्लस पोस्ट का नाम भी आपको लिखना होगा। इसमें एज पैंतीस साल मांग रखी है, अगर पैंतीस साल से ऊपर है तो आप एज रिलैक्सेशन लगा सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है बी एस सी नर्सिंग होना चाहिए आपके पास, रजिस्टर्ड दिल्ली नर्सिंग होना चाहिए और डिजेबल में दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए वर्किंग इन हॉस्पिटल। नहीं है तब भी अप्लाई कर सकते हैं आप, ठीक है। पोस्ट कोड याद रखना आप। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट पोस्ट हमारे पास इसमें, जिसका पोस्ट कोड है सत्ताईस डी एस एच एम सत्ताईस दो हज़ार चौबीस, डिस्ट्रिक्ट आशा कोऑर्डिनेटर की पोस्ट है। अड़तीस हज़ार छः सौ बारह रुपये सैलरी, पैंतालीस एज तक वाले अप्लाई कर सकते हैं। Master degree in social worker है आपके पास और any of the social sciences at least two year experience जो कि आपके पास ज़रूरी होना चाहिए। मैनेजमेंट कोऑर्डिनेटर और कम्युनिटी हेल्थ प्रोग्रामर्स में और कम्युनिटी मोबिलाइजेशन और रिलेटेड फील्ड में activities with minimum of one year in health sector में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। कंप्यूटर नॉलेज इसमें मांग रखी है। नेक्स्ट कम्युनिकेशन स्किल भी आपका अच्छा होना चाहिए।
इसके बाद है आपकी मेडिकल अफसर की पोस्ट है, जिसमें सबसे हाईएस्ट पोस्ट थी इक्कीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये इसमें सैलरी थी। पोस्ट कोड है छब्बीस, इसमें एम बी बी एस मांग रखा है। इसमें एक्सपीरियंस इन पब्लिक हेल्थ का मांगा है और इसमें पैंतालीस साल तक इस वाले अप टू ईयर्स वाले अप्लाई कर सकते हैं। Not more than sixty four year in case of retire government servant है तो ठीक है। इसके बाद हमारे पास डी एस एच एम पच्चीस इसका पोस्ट कोड है। तो ओ टी असिस्टेंट में अप्लाई करना है तो सबसे पहले याद रखना इसका पोस्ट कोड डी एस एच एम पच्चीस दो हज़ार चौबीस। OT ASSISTANT POST है आपकी, इक्कीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये सैलरी रहेगी, पैंतालीस तक एज है इसमें। और आपके पास होना चाहिए matriculation higher secondary senior secondary, इसे हम बोल सकते हैं टेन प्लस टू होना चाहिए, और ओ टी असिस्टेंट कोर्स होना चाहिए आपके पास। और इसमें कोई भी आपकी इसेंशियल क्वालिफिकेशन के अलावा कोई भी आपकी डिजेबल क्वालिफिकेशन नहीं मांगी, इसका मतलब ये आपकी वैकेंसी फ्रेशर है, जल्दी से ज़रूर भर देना। नेक्स्ट है डेंटल सर्जन, इसमें बी डी एस मांगा है, डेंटल का आपका काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। Two year of post qualification experience मांगा है, one year experience in public hospital का, और दिल्ली डेंटल काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी आपकी इकतीस हज़ार पाँच सौ पचास रुपये सैलरी, पच्चीस पैंतीस तक एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट कोड था इसका चौबीस। इसके बाद कंसुलेंट मेडिसिन की बात करूँ, एम डी मांगा है इसमें, पोस्ट कोड तेईस है। और इसके बाद देख लीजिए इसमें भी एम बी बी एस मांगा है पैथोलॉजिस्ट में, और डिप्लोमा इन स्पेशलिस्ट पचासी हज़ार सैलरी, पैंतालीस तक एज वाले अप्लाई कर सकते हैं। ये पीडियाट्रिशियन की बात करूँ, एम बी बी एस मांगा है, पैंतालीस तक एज वाले इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं। गायनकोलॉजिस्ट में भी एम बी बी एस मांगा है। पोस्ट कोड आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो जो जो इंपॉर्टेंट थी मैंने आपको बता दी, बाकी देख लेते हैं कोई और यहाँ पर हमें मिलती है। तो जैसे कि यहाँ पर आपको अगर आप डी एस एच एम अठारह जिसका पोस्ट कोड है दो हज़ार चौबीस साइकेट्रिक सोशल वर्कर की, तो इसमें आप इकतीस हज़ार दो सौ पचास पर सैलरी मिलेगी पर मंथ, पैंतीस तक एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है awarded after completion of course of study of minimum two year in mental health और साइकेट्रिक सोशल वर्कर की, तो अप्लाई कर सकते हैं आप। इसके बाद एक है पोस्ट कोड सत्रह जिसका है कम्युनिटी नर्स पोस्ट का नाम है पोस्ट का, चालीस हज़ार एक सौ साठ रुपये सैलरी रहेगी, पैंतीस तक एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बी एस सी नर्सिंग है आपके पास, दो साल का एक्सपीरियंस डिजेबल है, नहीं है एक्सपीरियंस तब भी अप्लाई कर सकते हैं बी एस सी नर्सिंग है तो। इसके बाद साइकेट्रिस्ट नर्स की बात करूँ तो पचास हज़ार सैलरी है, पैंतीस तक एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बी एस सी नर्सिंग मांगा इसमें आपका, और by nursing council of India and at least two year experience of working in psychiatric mental health institute hospital, तो इंपॉर्टेंट है ये एक्सपीरियंस आपके लिए, रजिस्टर्ड आपका होना चाहिए दिल्ली नर्सिंग काउंसिल में। PG diploma in psychiatric nurse का है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें। इसके बाद आपका क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट की पोस्ट है, पंद्रह पोस्ट कोड रहेगा, तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास रुपये सैलरी, पैंतीस एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और post graduate degree in psychology है आपके पास, और applied psychology and master of philosophy in medical and social psychology है, master of philosophy in mental health and social psychology है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं इसमें। इसके बाद इसमें एमडी मांगा है साइकेट्रिस्ट में, पोस्ट कोड इसका चौदह है। इसके बाद स्टेट काउंसिलिंग में आपका पोस्ट कोड तेरह है, एम बी बी एस मांगा है, इसमें दिल्ली का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। इसके बाद एक लेडी काउंसिलिंग फाइनेंस में आपका बी कॉम मांगा है, तैंतीस हज़ार सात सौ अड़तीस रुपये सैलरी रहेगी, पोस्ट कोड बारह है, पैंतालीस तक एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद इसमें बी कॉम एम कॉम मांगा है, पोस्ट कोड ग्यारह में आप देख लीजिएगा क्वालिफिकेशन। इसमें नाको, ठीक है, नेशनल हेल्थ मिशन नाको, AYUSH E T C nine government organisation work वगैरह मांगा रखा है। इसके बाद इसमें भी बी कॉम मांगा है अकाउंट असिस्टेंट में, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ तिरपन रुपये सैलरी रहेगी, ठीक है। बाकी एम बी ए भी मांग रखा है, एम बी इन हेल्थ होना चाहिए। तो डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम मैनेजर अड़तालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस रुपये सैलरी, पोस्ट कोड अठारह पैंतालीस तक वाले अप्लाई कर सकते हैं। M B A in health hospital administration with three year of post qualification experience आपके पास होना चाहिए। या आपके पास post graduation diploma in health hospital administration with five year post qualification experience है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एम सी मांगा है, ठीक है। इसके बाद M B S dental AYUSH मांग रखा है इसमें। बाकी आपने देख लिया होगा, तीन के बाद देखते हैं दो पोस्ट बची हुई है। उसके बाद फार्म आपको बताएंगे कैसे भरना है, ठीक है। इतना ही था हमारे पास, पूरी पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे, आप अच्छे से देख लेना। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा एप्लीकेशन फॉर्म प्रोवाइड करवाया गया है, जो कि कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर साफ साफ दे रखा है, ये दोनों पेज निकलवा लीजिएगा, खाली यही पेज निकलवाने हैं। यहाँ पर आपको अपना एक फ़ोटो पेस्ट करवाना है, रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ एक अलग से भी चिपकाना है, स्टेपल जो कि इस नोटिफिकेशन में दिया हुआ है। फिर इसको साइन कर देने हैं, ठीक है। आधे इस सेल्फ असिस्टेड ये कह रहा था, आधे पेज पे आधे फोटो पे। अब यहाँ पर आपको क्या लिखना है, please type of write in block letters में आपको लिखना है, ठीक है। Incomplete application form will be rejected, तो इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, यहाँ पे दिया हुआ है एप्लीकेशन फॉर्म ये for requirement on contact under Delhi state health mission. जैसे कि अगर आपने अप्लाई करा पोस्ट अप्लाइड फॉर, तो यहाँ पर करेंगे OT ASSISTANT मान के चलिए, ठीक है। तो असिस्टेंट में आप अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पर पोस्ट कोड लिख दीजिएगा, लिख दीजिएगा जो भी इसका पोस्ट कोड था, अच्छे से लिखिएगा पूरा। फिर आपने जो रजिस्ट्रेशन करा होगा वो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर लिखना है। तो ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले ब्लॉक लेटर्स, एक फ़ोटो पेस्ट करना और इसके बाद ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। ये तीनों चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं जो कि इस नोटिफिकेशन में दे रखी हैं। इसके बाद अपना नाम लिखेंगे कैपिटल लेटर्स में, फुल नेम ऑफ एप्लीकेशन, ठीक है। फादर्स नेम, सपोज नेम लिखेंगे यहाँ पर, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, ठीक है, डेट मंथ ईयर, एज क्या है आपकी, ठीक है, मेल फीमेल लिखेंगे, सेक्स लिखेंगे यहाँ पर। इसका category S T S C S T O B C P H W S लिखेंगे यहाँ पर। इसके बाद बात करते हैं, एक सेकेंड, मेलिंग एड्रेस लिखेंगे, पोस्टल एड्रेस जिसे हम बोलते हैं, परमानेंट एड्रेस लिखेंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे दो, email ID, valid email ID लिखेंगे। इसके बाद अपनी एकेडमिक प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन लिखेंगे जो भी आपकी होगी, ठीक है। सीरियल नंबर भी डाल डाल दीजिएगा, कौन सी इंस्टीट्यूट से कराए, बोर्ड यूनिवर्सिटी, तो यानी कि बोर्ड से शुरुआत करनी है। ईयर ऑफ पासिंग लिखेंगे इंक्लूडिंग इंटर्नशिप के साथ, percent of marks grade mandatory mandatory, ठीक है, ज़रूरी है लिखना। इसके बाद एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो, कौन सी डिजिग्नेशन किस पद का है, कौन सी इंस्टीट्यूट एम्प्लॉय आप रहे हैं, कब से कब तक, और फील्ड ऑफ एक्सपीरियंस है, सैलरी कितनी मिलती थी, ये सब लिखना है। इसके बाद आपको क्या क्या अटैच करना है इसमें दे रखा है, ठीक है। Marksheet yes no attach yes लिखना है यहाँ पे।
सर्टिफिकेट, डिग्री, डिप्लोमा आप क्या क्या अटैच कर रहे हैं, तो यहाँ पर यस लिखना है आपको। एक्सपीरियंस तो यस या no, age proof, category certificate if applicable है तो, एनी अदर सर्टिफिकेट अगर आप है तो, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अलॉटमेंट स्लिप ये आपको करनी है, ठीक है। अंडरटेकिंग आई हैव भी डिक्लेयर यहाँ दे रखा है, ठीक है, कि आपने जो भी यहाँ पर लिखा है सब अपनी मिस इन्फॉर्मेशन वगैरह कुछ भी नहीं दिए। साइन कर देंगे यहाँ पर, डेट लिखेंगे, प्लेस लिख देंगे आप इसकी, ठीक है। यहाँ पर दी हुई है the cut off page qualification experience E T C will be last date of registration इसकी तेरह अगस्त दो हज़ार चौबीस आपकी यहाँ पर रहेगी, ठीक है। बाकी जो भी नोटिस है मैं अपने TELEGRAM ग्रुप पे आपको प्रोवाइड करवा दूंगा और TELEGRAM ग्रुप का की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। बाकी अपडेट के लिए आप हमारा ये नोट ये लिंक दे रखी है यहाँ पर आप देख लीजिएगा, और मैं आपको TELEGRAM ग्रुप पे अपडेट दे दूंगा। इसके बाद मैं आपको आगे क्या करना है, TELEGRAM ग्रुप का नाम भी बता देता हूँ आपको मैं, MLT journey double six seven five. ऐसे ही अपडेट के लिए हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.